राधे राधे, मैं Acharya Himanshu Upmanyu लेकर उपस्थित हूं आपका प्राय के भांति ही दैनिक राशिफल, जहां Capital TV के माध्यम से आप मुझसे Kal Chakra के माध्यम से जुड़ते हैं और जानते हैं अपने जीवन के बारे में। क्या है आपके आने वाले दिन का घटना चक्र, किस प्रकार से आपका दिन घटेगा और क्या आपको लाभ होगा या क्या नुकसान होने के अवसर बन सकते हैं, ये सब कुछ आप मुझसे समझते हैं, जानते हैं आज के दिन के राशिफल में। तो आइए प्राय की भांति ही आरंभ करते हैं, समझते हैं। माघ माह के शुक्ल पक्ष की आज के दिन द्वादशी तिथि है जो कि चार बजकर इक्यावन मिनट सायंकाल तक रहेगी और आर्द्रा नक्षत्र जो कि संपूर्ण दिन रहने वाला है और राहु काल एक बजकर तीस मिनट से तीन बजे तक, गुलिक काल छह बजे से लेकर सात बजकर तीस मिनट तक रहेगा। राहु काल जहां मध्यान्ह में रहेगा वहीं गुलिक काल प्रातः काल रहेगा। अभिजित मुहूर्त की बात करें तो अभिजित मुहूर्त बारह बजे से लेकर बारह तैंतालीस तक रहने वाला है। आज के दिन का अभिजित मुहूर्त खास है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि अभिजित मुहूर्त भगवान नारायण का समय है और द्वादशी भगवान शिव की तिथि है, अर्थात आज है प्रदोष व्रत और साथ ही है भीष्म द्वादशी, जिसे वाराह द्वादशी कहा जाता है। आज के दिन भगवान विष्णु के वाराह स्वरूप का पूजन होता है, भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है आज के दिन में, यह विशेष होता है। तो भगवान विष्णु के निमित्त आज का दिन समर्पित है और भगवान विष्णु का समय अभिजित मुहूर्त, तो किसी भी कार्य को आरंभ करने के लिए आज का दिन बहुत ही उत्तम है। आइए अब चलते हैं आगे की ओर और समझते हैं आज के दिन में आपके घटना चक्र के बारे में, Kal Chakra के बारे में। तो आज के दिन मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि के जो जातक हैं, आज के दिन शारीरिक दुर्बलता का शिकार आपकी राशि के जातक रहने वाले हैं। दिन भर कमजोरी सी महसूस होगी, मन नहीं करेगा किसी कार्य को करने का, मन भ्रमित सा रहने वाला है, शरीर भी थोड़ा सा थका हुआ सा महसूस करेगा, चीजें आपके लिए ठीक नहीं है। सामाजिक तौर पर परिप्रेक्ष्य में मैं अगर देख पा रहा हूं तो आपके लिए आज के दिन अवसर बनने वाले हैं अपना सम्मान कमाने के, अपने लाभ कमाने के और लोगों के हित के लिए कार्य करने के। चीजें आपके लिए ठीक है उस परिप्रेक्ष्य में। अगली राशि वृष के बारे में बात करते हैं। वृषभ राशि के जो जातक हैं, आज के दिन अतिरिक्त धन का खर्च आपकी राशि के जातकों का भविष्य बिगाड़ सकता है। आज किसी प्रकार से भी ऐसा धन मत खर्च कीजिए जो आने वाले समय में आपकी राशि के जातकों के लिए चिंता का विषय बन जाए। ये चीजें आपके लिए ठीक नहीं दिखती हैं मुझे, और धन से जुड़ी हुई तो कतई नहीं। लेन देन भी धन का आपको करने से आज के दिन बचना ही चाहिए। अगली राशि बात करते हैं मिथुन के बारे में। मिथुन राशि के जातक जो चाहें वो करें, मैं मना तो कुछ नहीं करूंगा, एक चीज छोड़कर, अभिमान।
अभिमान आपको वहां ले जा सकता है जहां से आप निकलकर बाहर ना आ पाए। ईश्वर ने आपको अवसर दिया है, भाग्य सौभाग्य सब कुछ आज के दिन आपके साथ है, तो किसी ऐसे व्यक्ति को कष्ट मत पहुंचाइएगा और लालच मत पालिएगा। निश्चित ही आप जो पाना चाहते हैं आज के दिन आप पा जाएंगे। बात करते हैं अगली राशि कर्क के बारे में। कर्क राशि के जातक थोड़े से धन खर्च को लेकर आप आज के दिन चिंतित हो सकते हैं, लेकिन लाभ भी आपको अतिरिक्त ही होगा आज के दिन। थोड़ा लाभ नहीं होगा, असीमित लाभ होगा, असीमित धन का खर्च भी होगा। चीजें आना जाना जीवन का अंग है। व्यापार रोजगार आपका ठीक चलने वाला है और लोग भी आज के दिन आपको ठीक ही मिलेंगे। अगली राशि सिंह के बारे में बात कर लेते हैं। सिंह राशि के जो जातक हैं, आज के दिन आपकी राशि के जातकों के लिए चीजें ठीक हैं। पारिवारिक परिप्रेक्ष्य में, आर्थिक परिप्रेक्ष्य में नहीं, व्यापारिक परिप्रेक्ष्य में नहीं, वहां दोनों ही जगह, दोनों ही स्तरों पर आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। चीजें आपके लिए मुझे ठीक नहीं दिखाई देती हैं वहां पर, तो थोड़ा सा सावधान रहें। अपने कार्यों में जरूर अपने मन को लगा करके रखें और सावधानी से कार्यों को संपादित करें। अगली राशि कन्या की ओर बढ़ते हैं। कन्या राशि के जातक आज के दिन आपके काम बनेंगे। कोई भी रुका हुआ काम आज के दिन आप पूरा कर सकते हैं, लेकिन सावधानी के साथ। वो पूरा हो रहा काम कहीं आपको जीवन और मृत्यु के मध्य ले जाकर के खड़ा ना कर दे, अर्थात दुर्घटना का शिकार ना कर दे आपको या आपके आसपास के किसी व्यक्ति को। तो निश्चित ही अतिरिक्त सावधानी के साथ ही आपको कोई भी कार्य करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, सातवीं राशि तुला के बारे में बात कर लेते हैं। तुला राशि के जो जातक हैं, आज के दिन अपने किए गए कार्य का श्रेय लेने से आपको चूकना नहीं चाहिए। अगर आप चूक गए तो गए, क्योंकि जो चूक गया उसके बारे में कोई बात नहीं करता है। बात हमेशा उसी की होती है जो सफल हो जाता है। और आपको आज के दिन इसके प्रति सावधान रहना चाहिए, क्योंकि आपके आसपास के लोग ही आपका क्रेडिट चोरी कर लेना चाहते हैं, आपके परिश्रम का स्वयं परिणाम फल ले लेना चाहते हैं। शारीरिक परिस्थिति भी मुझे कहीं ना कहीं ठीक नहीं दिखती है। व्यापार रोजगार भी आज के दिन थोड़ा सा मंदा रहने वाला है। अगली राशि वृश्चिक के बारे में बात करते हैं। वृश्चिक राशि के जो जातक हैं, सुख आज के दिन आपकी राशि के जातकों का इंतजार कर रहा है। चीजें आपकी राशि के जातकों के पक्ष में रहने वाली हैं। बहुत हद तक आप जो चाहते हैं वो आज के दिन संचालित कर सकते हैं। अब बात कर लूं अगर दूसरे परिप्रेक्ष्य में, तो दुर्घटनाओं के प्रति भी आपको सावधान रहना होगा, अन्यथा किसी बड़ी दुर्घटना का शिकार आपकी राशि के जातक हो सकते हैं। अगली राशि धनु की ओर बढ़ते हैं। धनु राशि के जातक पारिवारिक और शारीरिक सुख आज के दिन पाएंगे, लेकिन आर्थिक सुख आपको नहीं मिलेगा। आर्थिक तौर पर आज के दिन आपका समय थोड़ा चिंता में व्यतीत होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। चिंताएं आर्थिक तौर पर आपकी राशि के जातकों के लिए बढ़ने वाली हैं। थोड़ा सा सावधान हो जाइए। जीवन है, ठीक हो जाएगा, बस उसको समय दीजिए ठीक होने का, सुधरने का समय दीजिए, चीजें आपके पक्ष में होंगी। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं मकर राशि के बारे में। मकर राशि के जातक शारीरिक समस्या से आज के दिन आप निदान पाएंगे, परंतु हॉस्पिटल का या डॉक्टर का बिल इतना हो जाएगा कि मन दुखी कर देगा।
तो थोड़ा सा अपने जो है धन से जुड़े हुए कार्यों को लेकर के आज के दिन आपको चिंता हो सकती है और वही आपके दुख का कारण भी बन सकता है। बाकी शारीरिक परिस्थितियां आपकी आज के दिन से सुधार में आ जाएंगी और चीज़ें आपके लिए थोड़ी सी ठीक हो जाएंगी। अगली राशि की ओर चलते हैं, बात करते हैं कुंभ राशि के विषय में। कुंभ राशि के जो जातक हैं, आज के दिन आपके लिए वृद्धि के योग बनेंगे। ऐसे ऐसे लोग आपसे मिलेंगे जो आपके कद को बढ़ाने वाले होंगे, आपकी प्रतिष्ठा को बढ़ाने वाले होंगे। शारीरिक समस्या को लेकर थोड़ा सा मुझे मतलब जो है चिंता है आपके लिए, कहीं ना कहीं आपके लिए वो भी चिंता का विषय बन जाएगी। तो थोड़ा सा सावधान रहें, अपनी दैनिक दिनचर्या को बहुत नियंत्रित तरीके से करें, चीज़ें आपके पक्ष में रहेंगी, सुख भी आपको मिलेगा और आपके जीवन की वृद्धि भी होगी। अगली राशि, अंतिम राशि मीन के बारे में बात कर लेते हैं। आपके लिए आज के दिन में कुछ खास नहीं दिखता मुझे। उसका कारण क्या है? आर्थिक तौर पर आप फंस जाएंगे आज के दिन किसी न किसी पहलू में या किसी न किसी स्थान पर, जहां से आपके लिए निकलना थोड़ा सा कठिन मुझे दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि डर आपको वहां से निकलने नहीं देगा। व्यापार रोजगार आपका ठीक नहीं चलेगा और मानसिक तौर पर भी आपकी राशि के जातक आज के दिन थोड़े से विचलित रहने वाले हैं। यह था आपका आज के दिन का राशिफल। अब बात कर लेते हैं महा उपाय की। तो आज के दिन का महा उपाय मैंने जैसा कि आपसे पहले ही कहा, वाराह द्वादशी भगवान विष्णु के पूजन का दिन है, बृहस्पतिवार भी है, द्वादशी भी है, तो इंतजार किस बात का है? भगवान नारायण को शालिग्राम को स्नान कराइए और विशेषकर अगर आपके शरीर में कोई चर्म रोग है तो भगवान शालिग्राम को स्नान कराइए और उस जल को अपने शरीर में लगा लीजिए, जिससे आपके शरीर में उत्पन्न उस चर्म रोग का इलाज संभव हो जाए। और भगवान नारायण की कृपा से कहा जाता है, नारायण चरणोदकम पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते। उनका चरणोदक अगर पी लिया जाए दूसरा जन्म नहीं होता। तो आज के दिन वो भी करिए, भगवान नारायण का चरणोदक पीजिए, चीज़ें आपके लिए बहुत बेहतर रहेंगी। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, जानना चाहते हैं अपने राशिफल को और उस दिन के खास उपाय और उस दिन से जुड़ी हुई खास चीज़ों को, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं पुनः आप सभी से इसी स्थान पर मिलूंगा। जय श्री राधे, जय श्री श्याम।